अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी वाईटी पे हंगामा हो, गंदगी हो और इनके घर के कोई भी अफराजात रह जाए पीछे, ये तो हो नहीं सकता है। फिर चाहे वो हाजी गुलाम क्यों ना हो, है ना, उन्होंने भी आके ज़रूर व्यूज़ लेने हैं भाई इस टॉपिक पे बात करके। ये बोल रहे थे दो दिन पहले जो वीडियो डाले है उसके अंदर बोल रहे हैं कि नज्जो भी झूठ बोल रही है, कहानी भी झूठ बोल रही है और एक दूसरे के ऊपर झूठी झूठी बातें कर रही है। अच्छा जी, चलो मान लेते हैं झूठी झूठी बातें कर रही है। ये जो आप अब मुंह उठा के आ गए हो, तो वो टाइम पे आप मुंह उठा के क्यों नहीं आए थे जब आपके बेटों को ज़रूरत थी आपकी? हाँ, आप आके उल्टा उनको गंदा करके गए थे। खैर उसके ऊपर आगे बात करती हूँ। अब ये आके ऐसा क्यों बोल रहे हैं कि दोनों जने जो भी लड़ रहा लड़ लड़ के बातें कर रहे हैं वो बातें झूठी है, दोनों जने झूठ बोल रहे हैं। हमारी तो रोज डेली बेस पे बात होती है, पिटारा से भी होती है, गंच से भी होती है, लेकिन जो लोग ये बोल रहे हैं, इन लोग जो कुछ भी बोल रहे हैं वो झूठ है। अगर ऐसा कुछ होता तो वो दोनों हमें बताते, हम बात करते। तो ये इसके झूठ बोल रहे हैं बोलने का जो मतलब था ना वो ये था क्योंकि उन लोग दोनों है ना एक दूसरे से लड़ रहे हैं, लेकिन उनकी लड़ाई में ना कपड़े है ना पिटारा के फाड़े हैं लोग एक दूसरे के ऊपर जो भी बातें कर रहे हैं ना, तो उन लोग पर्सनल नहीं कर रहे, उन लोग पिटारा के कपड़े फाड़ फाड़ के कर रहे। तूने पिटारा के लिए ये बोली थी, ये वीडियो है, ऐसी पिक्चर है, ऐसी वॉइस है, कर करके ना उन लोग लड़ भी रहे हैं और पिटारा की बजा भी रहे। तो ये आके है ना प्रोटेक्ट किसको कर रहा है? ये जो Asgar का अब्बू है ये प्रोटेक्ट किसको कर रहा है? पिटारा को। इसके लिए उसने बोला है कि ये लोग झूठ बोल रहे हैं, सच्चाई है ना सिर्फ इनके ही अंदर भरी हुई है, इनको ही खाली आके ना गोची और पिटारा सब कुछ बताते, जो कि इनको मुंह लगाना पसंद नहीं करते। बोल रहे थे कि सिर्फ व्यूज का चक्कर है, कोई सच नहीं है इनकी बातों में, वो उस पर झूठ बोल रही है, वो उस पर झूठ बोल रही है, रिश्तों का एहसास नहीं है, खून का एहसास नहीं है। आपको था हम्म आपका तो खून है ना Asgar, कि आपका बेटा नहीं है किसी और का है? हाँ, कि आप ही का खून है? बताना तो जरा, क्या सलमान आपका खून नहीं है? आपने तो जो हरकतें की है ना वाईटी पे आके खुद की औलाद के लिए पिटारा की सपोर्ट में, तो उससे तो ये पता चलता है कि ये बच्चे आपके है ही नहीं। आपने नज्जो के लिए क्या नहीं बोला था? हाँ, आपने कभी भी ना सलमा को सपोर्ट किया, ना Asgar को सपोर्ट किया, ना सलमान को सपोर्ट किया। आप आके ये बात बोल रहे हो कि रिश्तों का एहसास नहीं है, खून का एहसास नहीं है। थोड़ी सी ना शर्म कर लो, इस उम्र में आ जाते हो अपनी ही बेइज्जती करवाने के लिए। पिटारा को बचाना है, उसके आगे अगर इनकी खून भी आ जाता है ना, इनकी खुद की औलाद भी आ जाती है ना, उसको भी ये रॉन्ग देंगे, उसको भी गंदा कर देंगे। एहसास की बातें दूसरों के लिए कर रहे हैं, पहले अपने गिरेबान में तो झांक लो।
और व्यूज़ की बात कर रहे हैं भाई आप, ये जो आके हमें सपोर्ट करो, हमें प्यार दो, हैं, हमें इकामा बनाना है, हमें ये करना है, हमें वो करना है, आप किस लिए आते हो? अरे आपकी उम्र है चैनल चलाने की? हाँ, आपको तो दो साल साल भर तक के छुपा के रखा गया था कि आप तो हो ही नहीं। ये जो पिक्चर है ना, इसमें आपका तो कहीं पे रोल ही नहीं था, और जब आए हो तो फिर डायरेक्ट चैनल बना लिए। थोड़ी सी अपनी रिस्पेक्ट रख लेते। और भी आपके दो भाई है ना, उन लोगों को अगर गंदा होना होगा ना तो चैनल बना लेंगे, और आप आके चैनल बना के बैठ गए और पता चल गया। बहुत रिस्पेक्ट थी इस बंदे के लिए मेरे दिल में और मेरी नज़रों में कि हाँ बड़ा इंसान है, पीछे बैठा है तो हक की बात करता होगा, अपने बच्चों को लेके चल रहा है, सारा कुछ मैं सोचती थी। लेकिन जब चैनल बना ना, पता चला कि ये एक नंबर का दोगला है और इन लोग पैसे के भूखे है और घटिया इंसान लोग हैं। इनके अंदर बड़ापन, रिस्पेक्ट, ये सब कुछ भी नहीं है इनमें। ये भी जब आके सोशल मीडिया पे मुंह खोले ना तो नजर आया कि पिटारा का गुलाम निकला। ये भी हक की बात नहीं किया ये बंदे ने, कभी कभी सच के ऊपर आवाज नहीं उठाया, हर दम पिटारा पिटारा पिटारा। अरे बस कर दो, शर्म करो। अब यहाँ पे कोई ये तो नहीं बोल सकता है ना कि यहाँ पे अ, बिल्लो की बेटी है इसके लिए वो करवाती होंगी इनसे। नहीं, बिल्लो की बेटी तो सलमा भी थी, सलमा के लिए कब इतने हक सच की बात की है, कब उसके लिए आवाज उठाया, कब उसके बच्चों के लिए आवाज उठाया? नहीं उठाया। तो ये सिर्फ और सिर्फ पिटारा का सपोर्टर है, उसके चैनल को चाटने वाला सपोर्टर है। अब बताओ कि वीडियो में बोल रहा है दोगला इंसान कि आपस की लड़ाई है, वाईटी पे नहीं लाना चाहिए। मतलब वो इनको बोल रहा है, इनको पिटारा नहीं दिख रही है। जो घर के झगड़े वो वाईटी पे लेकर आई, जो आके सौतन को गंदा की, जो आके हस्बैंड को गंदा की, वो नहीं बोल रहा है, बल्कि बोल रहा है वो अभी सफर से आई है, वो बेचारी परेशान है। किस चीज के लिए परेशान है भाई? तुम लोगों को शर्म है क्या? कौसर लेके आई थी ये मुद्दा या गोंचू लेकर आया था? पिटारा लाई थी ना, तो उसको बोलो कि घर का मुद्दा क्यों लेकर आई, लेकिन नहीं, इसको नहीं बोलेंगे, दूसरों को बोल रहे हैं घर के मुद्दे मत लेकर आओ आईटी पे। क्या दोगलापन है भाई इनका। और ये जो बार बार बोल रहा था ना कि डेली बात होती है पिटारा से, डेली बात होती है, तो तुम लोग कितने बड़े झूठे हो ना, वो पता चलता है। अगर डेली बात करेंगी भी पिटारा तो अपनी माँ से करेंगी, वो तो यहाँ रहते हुए आप लोगों को मुंह नहीं लगाई, तो वहां जाने के बाद में वो आपसे फोन पे बात करेंगी, किस सिलसिले में करेंगी भाई? क्या उसको आपसे काम है जो वो आपसे बात करेंगी? वो तो अपनी माँ से डेली बात नहीं करती है, जब गरज पड़ती है तो बात करती है, वरना तो अपनी माँ से भी नहीं करती है। और गोंचू ने आके चप्पल मार के गया कि हमारे किसी से बात नहीं होती है, फिर तू आके झूठ बोल रहा है यहाँ पे कि डेली बात होती है। भाई थोड़ी सी शर्म करो, अपनी उम्र का लिहाज करो।
बाकी बाद में बंदे ने आखिरकार सच बोल ही दिया कि तुम लोग बोल रहे हो कि तुम्हारी वॉइसें मेरे पास है, वो बोल रही है तुम्हारी वॉइसें मेरे पास है, तो ये सब तुम लोग कर रहे हो जिसकी आ, मतलब असर सारी बातें तो जाएंगी पिटारा के ऊपर। मतलब कि जैसे कि मैंने बोली ना कि इसको उन लोगों से लेना देना नहीं है, इसको पिटारा को बचाना है। जाहिर सी बात है वॉइसें निकलेंगी तो पिटारा का सच भी तो खुलेगा ना, पिटारा नंगी होगी। तो इसके लिए ये बोल रहा है कि नहीं तुम लोग झूठ बोल रहे हो, मत लड़ो, आपस के झगड़े मत लेकर आओ वाईटी पे। वाह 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 वाह, कितने दोगले लोग हैं। मैंने बोली ना इसको सिर्फ और सिर्फ पिटारा को प्रोटेक्ट करना है। अम्मा को फ़ोन की आएंगी कि ज़रा वीडियो बनाने बोलो और मुझे प्रोटेक्ट करवाओ, बोलो इनको कि ये लोग वैसे ना निकाले वरना तो मेरी चिंदी चिंदी हो जानी है। क्या दोगले है सच में। बाकी इनको बहुत तकलीफ़ हुई है, मतलब कि बिल्लो आंटी को। ये क्या बोल रहा है कि तुमने फातिमा के ऊपर बात कर दी, कहानी को बोल रहा है। कहानी ने बोली थी ना कि फातिमा ने क्या सिला दिए, क्या किए पिटारा के साथ में, वो मैं बताऊं क्या, वो मैं खोलूं क्या। उसके ऊपर से ये बोल रहा है कि मेरी बीवी बहुत रो रही है, मेरी बीवी ने बहुत आंसू बहाए हैं कि पोती पे क्यों बात कर दिया, बच्ची पे क्यों बात कर दिया, मेरी बीवी बहुत लोली है। वाह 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 वाह, अच्छा बचाया जा रहा है फातिमा को नहीं पिटारा को। जाहिर सी बात है फातिमा की वो बात अगर सामने आएंगी तो गंदा कौन होगा, पिटारा होगी। बैंड किसकी बजेंगी, पिटारा की बजेंगी। उसको बचाने के लिए ये ऐसी बातें कर रहा है, वरना बिल्लो बिल्लो तू अभी बड़ा रो रही है कि फातिमा के ऊपर बात कर दी, तुझे बड़ा रोना आ रहा है। तो जब सलमा के बच्चों पे इतनी बात होते रही है, इतना गंदा बोला गया है, अभी अभी की बात है, एक आध हफ्ता पहले की, हाँ उसके बच्चे को बताया जा रहा था कि वो उसकी शक्ल नहीं मिलती है, वो किसी और का है, अब्बासी से लफड़ा है, हाँ ये सारा कुछ बताया जा रहा था। जब बिल्लो को रोना नहीं आया, अभी रोना आ गया। क्यों आ गया? क्योंकि पिटारा नंगी होगी, पिटारा की पोल पट्टियां खुलेंगी, इसके लिए बिल्लो को रोना आ रहा है। वरना बिल्लो को कितनी मोहब्बत है ना पोतियों से, नवासियों से, दूसरी बेटियों से, वो तो हमें बहुत अच्छे से पता है। और ये ऐसे आके बता रहा है बिल्लो रो रही है, बिल्लो नहीं हो गई, छोटी सी किकली काकी हो गई, रो रही है तो एहसान कर रही है क्या? हाँ ड्रामेबाज औरत। वैसे पिटारा ने एक्टिंग अच्छी करवाई है और स्क्रिप्ट अच्छी दी है कि बताओ बिल्लो रो रही है, अम्मा रो रही है, ताकि ना अम्मा कार्ड खेल सके और लोगों को इमोशनल फूल बना सके। वैसे अंकल बिल्लो को रोते हुए दिखाया नहीं, इतना अच्छा कंटेंट था, बिल्लो के मुंह पे कैमरा रखते रोते हुए तो लोगों से कितनी सिंपैथी ले सकती थी ना वो, और गालियाँ खिलवा सकती थी कहानी को रो रो के दिखा के। लेकिन क्या करे ना, रोना नहीं आया बिल्लो को, सिर्फ बोलना था, दिखाना नहीं था। स्क्रिप्ट में ऐसा कुछ था ना, तभी तो दिखाया नहीं गया, सिर्फ बोला गया। तो सवाल है बिल्लो से, वो सब टाइम पे क्यों नहीं रोई, अभी क्यों रोना आ रहा है? तो अब बात कर लेते हैं जो आज अंकल की वीडियो आई है ना उसके ऊपर।
तो जी बताया ये गया था कि ये जो अंकल है ना, इन्होंने धक्के दे के नैना को भगाए थे पिटारा के घर से कराची में, याद होगा आप लोगों को। ये बिल्लो आंटी थी जो इसने वीडियो बनाई थी, सारा कोई इल्ज़ाम इसने नैना के ऊपर लगाई थी। और लोगों ने ये भी बताए थे कि नैना को ये एक आंख अच्छी नहीं लगती है, ये पसंद नहीं करती है, बिल्कुल भी पसंद नहीं करती है। और फिर बाद में कि ये दोनों मियाँ बीवी चले गए रिसीव करने के लिए नैना को, जबकि बताया ये जा रहा था कि इनका तो झगड़ा चल रहा है नैना से, नैना को ये लोग मुंह नहीं लगाना चाहते हैं। अगर के लोग जिस तरह से अभी खुल के इसको रिसीव करने गए हैं, जो चादर में ये कंबल में छुप रही थी वो टाइम पे भी अगर ये लोग खुल के वीडियो बना देते तो पता चल जाता कि हाँ चलो भाई हुई होंगी बातचीत। ये लोग आके बता देते कि हाँ वो आई थी, माफ़ी मांगी, बातचीत हो गई है, हमारी सुलह हो गई है, तो लोगों को भी बड़ा अच्छा लगता। और आज जब ये लोग रिसीव करने के लिए गए हैं ना तो कोई बात ना होती। लेकिन यहाँ पे ना ये जताया जा रहा है, लोगों को ये समझ में आ रहा है कि लोग तो शुरू दिन से ही लड़े वड़े नहीं थे। नैना ने वो टाइम पे भी आके झूठ बोली थी कि मुझे धक्के दे के निकाला गया, मुझे मिलने नहीं दिया गया, और फिर वो सारी बातें भी झूठी थी जो बिल्लो ने वीडियो बनाई थी। फिर बिल्लो ने ये जताई थी कि मेरा इनसे कोई लेना देना नहीं है, ये लोगों ने ये कर दिए वो कर दिए। और जो पीछे से हमें पता चलता रहा है कि कौन किसके खिलाफ कितना क्या बोला है, तो वो सारी बातों को अगर फिर सामने रखा जाए तो ये लोग ने सिर्फ और सिर्फ लोगों को बेवकूफ़ बनाए। वरना तो फिर इन लोगों ने अ, अ, यही है ना कि व्यूज़ का चक्कर, वॉचिंग का चक्कर, यही है इनका डॉलर का चक्कर। वरना तो फिर अगर ये लोग नाराज़ थे तो इनकी नाराज़गी ख़त्म कैसे हो गई भाई? हाँ कैसे ख़त्म हो गई? इसने पिटारा के लिए इतना सब कुछ बोली थी, बाद में पता चलता है कि पिटारा की और इसकी तो बातें होती है। चलो सलमा से तो पहले से हो रही थी ना, सलमा को तो उसने सपोर्ट दिखाई थी, तो सलमा से तो हो रही थी, लेकिन पिटारा से उसकी बातचीत चालू हो गई। ये सारा जो गंद है ना, ये कुछ समझ नहीं आया। बाकी कल के वीडियो में मुझे ये दिखाई नहीं दी थी, लेकिन थंबनेल पे देख लो, पिक्चर लगी हुई है कि बिल्लो है ना गई थी एयरपोर्ट पे, साथ में गई थी, रिसीव करके लेके आई। मुझे ये नहीं समझ आ रहा है, देखो एक बात यहाँ पे ना मुझे क्यों चिढ़ लगी है कि बिल्लो गई थी, जिस तरह से सलमा का वीडियो बना के वो गले मिली नैना से, उसको welcome की, उसको बुके दी, तो वही चीज़ बिल्लो बिल्लो को भी करना चाहिए था। उसके सर पे हाथ रखती, उससे गले मिलती और वीडियो बना के लोग डालते, लेकिन उसको नहीं वो सारा कैप्चर किया गया, वो सारी चीज़ें। मीन्स के ऑडियंस को अभी भी बेवकूफ़ बनाया जा रहा है ना। और इन सब चीज़ों में सलमा को तो ऐसा नहीं है ना कि नहीं पता होगा, सलमा को भी पता है कि इन सब चीज़ों को हाइड करना है। क्यों हाइड करना है?
किस लिए हाइड करना है? क्योंकि पिटारा के जो चाहने वाले हैं, उसको जो सपोर्ट करने वाले हैं, जो उसको देखने वाले हैं, वो लोग नाराज़ हो जाएंगे। वो लोग बोलेंगे कि बिल्लो को अब अपने घर में नहीं लेना, देखो वो नैना से मिली हुई है, वो, वो सलमा से मिली हुई है, सलमा के साथ में वो बहुत अच्छी है, तो यहाँ पे पिटारा का नुकसान होगा। तो क्या सलमा तुम पिटारा को बचा रही हो? तो इस चीज़ का तो फिर कमाल ही है ना, क्या ही बोलूँ मैं, मेरे तो कुछ समझ ही नहीं आ रही है। क्योंकि देखो सीधी सी बात है, अगर के बिल्लो, अ, सलमा के वीडियो में आती है, सबको पता है कि वो वहाँ पे है, तो चलो भाई वो उसके वीडियो में आ गई। जब रिश्ते वगैरह आपके सब कुछ ठीक है तो फिर इस तरह से बिल्लो का छुपना, अब ऐसा तो है नहीं कि सलमा को लोग ट्रोल करेंगे, सलमा का कुछ नुकसान होगा नहीं, सलमा के घर में है, सबको पता है, तो सलमा को तो कोई ट्रोल नहीं करने वाला है। हाँ नुकसान किसका होगा? पिटारा का होगा। के लोग देखेंगे कि हाँ सलमा के साथ सही है, नैना के साथ सही है, पिटारा को बोलेंगे अम्मा को मुंह मत लगाना, अम्मा को घर में नहीं लेना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, तो फिर पिटारा को लोग छोड़ के जाएंगे। तो यहाँ पे साफ नज़र आ रहा है कि पिटारा का नुकसान ना हो, ये है ना सारी कोशिश की जा रही है। और Asgar ने एक बात बोला था कि पिटारा ने इनको वीडियो चैनल बना के दे दी, आ, हमारे बड़ों की बेइज्जती हो रही है, गंद हो रहा है, बातें हो रही है उनके ऊपर, गाली गलोच हो रही है। तो यहाँ पे उनको चाहिए था ना कि जब आ-, आपके पास में आ गए हैं तो आप उसका चैनल बंद करवा देते, नहीं लेकिन उल्टा यहाँ पे ये हो रहा है कि उनका कैमरा पकड़ा जाता है, पूरा पूरा उनका वीडियो बनाया जाता है, फिर टाइटल थंबनेल लगाया जाता है। जब तक के ये लोग नहीं कर रहे थे ना टाइटल थंबनेल का काम, तो वो ना टाइटल लगाता था ना थंबनेल लगाता था, डायरेक्ट उठा के वीडियो डाल देता था, क्योंकि उसको कुछ नहीं आता है। ये जो हाजी गुलाम अंकल है ना, इनको कुछ नहीं आता है, तो ये सारा कुछ लगा रहे हैं। मीन्स कौन लगा रहा है, या बच्चे लगा रहे हैं या सलमा लगा रही है। तो मतलब कि आप लोग खुद, अ, पिटारा की सपोर्ट में वीडियो जो बन रही है उसमें आप लोग सपोर्ट कर रहे हो, तो मतलब है कि पिटारा को आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट सपोर्ट कर रहे हो, मतलब कि आप सब एक हो गए हो, है ना। जैसे कि अंकल ने बोला कि हम सब एक है, वाह वाह वाह, अंकल ने बता दिया भाई कि हम सब एक है। पिटारा सलमा भी एक है, अम्मी और नैना भी एक है, हम और पिटारा भी एक है, हम सब एक है। जो लोगों ने आवाज़ें उठाई थी ना, वो लोग बेवकूफ़ है। देखो एक बात है ना, मैं अभी भी बोलूँगी कि इनकी सुलह जिस तरह से मैंने बताई थी कि तू मेरे पे बात मत कर, मैं तेरे पे नहीं करूँगी, अपना अपना काम करो, वहाँ तलक के ठीक है, लेकिन एक ही थाली में खाना, एक दूसरे के घर पे आना जाना, एक दूसरे को प्रोटेक्ट करना, और ये मतलब कि वो पहले वाले रिश्ते, मीन्स के आप फिर से उसको मौका दे रहे हो कि वो फिर से आपको डसे।
तो फिर तो मतलब अगर इतनी बड़ी चीज़ आप अगर भूल के एक थाली में खाना खाते हो, एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते हो, तो फिर तो वो जो लोगों ने आपके लिए आवाज़ें उठाई थी, जो आपका घर बसाने में आपकी इतनी हेल्प किए थे, तो वो लोगों की रिस्पेक्ट कहाँ रहती है। हाँ, मुझे ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है कि सुलह नहीं होना चाहिए, भले ही सुलह हो जाए, लेकिन इतनी कि एक दूसरे पे बात ना करे, लेकिन इतनी नहीं कि एक दूसरे को प्रोटेक्ट करे, एक दूसरे के घर पे आया जाए, एक दूसरे की थाली में खाना खाया जाए, नहीं, इतनी नहीं। फिर तो वही बात है ना, अगर 8 साल पहले वाली लोग जो झूठ बोलते हैं, फिर वो बात तो सच्ची साबित हो जाएंगी कि 8 साल पहले भी इनका affair था, आपने फिर भी इसको मौका दिया, फिर इसने आपको डसी और आप अभी फिर मौका दे रहे हो, फिर ये डसेंगी, फिर आप मौका दोगे, मीन्स कि आप खुद चाहते हो कि आपको ये डसे। ये यहाँ पे बात आती है। बस मेरी तरफ से इतना ही मैसेज था सलमा को। बाकी हाँ, कुछ चीज़ों को लेके बहुत दिल दुखा है, बहुत दिल टूटा है, और वो ऐसा नहीं है कि उसमें मेरा कोई नुकसान है, सलमा का नुकसान है। उस चीज़ को लेके मुझे थोड़ा सी हर्ट हुआ है और मैं दिल में रख नहीं सकती थी। मैंने जो था वो बता दी, जो था वो मैंने बोल दी। बाकी सलमा की ज़िंदगी है, सलमा बहुत अच्छे से समझ सकती है कि उसके लिए, उसके बच्चों के लिए क्या अच्छा है, क्या बुरा है। तो वो खुद अब अपनी ज़िंदगी को संभाले, प्रोटेक्ट करे अपने आप को, अपने हस्बैंड को, अपने बच्चों को। बाकी आगे जो भी होगा वो वाईटी पे ही आएगा, कहाँ जाएगा, तो देखेंगे क्या होता है। बाकी इस वीडियो में ना अंकल ने माइक लेके बैठे थे कि माइक में बात करूँगा, अच्छी आवाज़ आएंगी। नैना के आते ही माइक भी आ गया। सोचो सोचो माइक कौन लेके आया, नैना लेके आई। और भी क्या क्या लेकर आई नैना, कोई संदेशा ना, कोई गिफ्ट वगैरह भी लेकर आई होंगी। अब जाहिर सी बात है मलेशिया घूमने के लिए गई थी पिटारा, उसके बाद में नैना का जाना अ, सऊदी, तो गिफ्ट भी पहुंचाए गए होंगे, है ना। आज नहीं तो कल दिखेंगे, लेकिन खैर अब पता नहीं चलेगा क्योंकि पिटारा ने ना गिफ्ट वीडियो में बताई और ना ही पता चलेगा कि सलमा के लिए कौन सा गिफ्ट था, बच्चों के लिए कौन सा था, अम्मा के लिए कौन सा था, क्योंकि उसने बताई ही नहीं ना। सबके गिफ्ट उसने बताई, खाली उसने नहीं बताई तो अम्मा का नहीं बताई कि मैंने अम्मा के लिए क्या गिफ्ट लाई हूँ। अच्छा, पूरे देश में प्रोटेस्ट चल रहा है, उस बच्ची के लिए आवाज़ उठाई जा रही है जो कोलकाता में हुआ है। उसके बाद में गोचू ने आके इतनी गंदी वीडियो बनाया, ऐसा लग रहा था कि वो जो दरिंदे थे ना उसमें से एक गोचू था। जिस तरह से उसने सलिए की और जितनी भी गंदी गंदी बातें किया है ना, तो ऐसा लग रहा है ना कि उसमें से एक क्रिमिनल गोचू था जिसका माइंड इस तरह से सेट हुआ पड़ा है, इतना गंदा उसका, उसका ध्यान है और ये बंदा उसको सपोर्ट कर रहा है। ये खुद भी क्या बोल रहा है, ये जो Asgar का बाप है ये क्या बोल रहा है, अगर कोई मेरे लिए गंदी जबान यूज़ करेगा ना तो नहीं, मेरे लिए कोई कुछ बोलेगा ना तो मैं गंदी जबान यूज़ करूँगा। वाह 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 वाह, कितना अच्छी बात बोले हो, शर्म नहीं आई बोलते हुए? गंदी जबान यूज़ करोगे। यहाँ पे कोई भी मर्द हो आके अगर गंदी जबान यूज़ किया है ना किसी के लिए भी, किसी के लिए भी, तो छोड़ेंगे नहीं। करके तो दिखाओ अब तुम लोग गंदी जबान यूज़। अपनी औरतों के कपड़े उतारो, हमें कोई लेना देना नहीं है। अपनी औरतों के अलावा अगर किसी औरत के लिए तुम लोगों ने गंदी जबान यूज़ की ना, जबान खींच के गले में लपेट दूंगी। हाँ, और कहाँ चले गए भाई Asgar, कहाँ गया है? नजर नहीं आ रहा उनको ये सब वीडियो, रोक नहीं रहे अपने बाप को। फिर इनके बच्चों पे बात आती है, इनकी बीवी पे बात आती है, उनको पता नहीं है कि गंद ये लोग करते हैं, फिर भुगतना उन लोगों को पड़ता है। ये बैठ के धमकी दे रहा है मैं गंदी जबान यूज़ करूँगा, वीडियो डाल रहा है, इनके बच्चे और बीवी थंबनेल और टाइटल लगा के दे रहे। बंद करो इनका चैनल। बड़े आइए अंकल लेक्चर देने वाले, किसी के बच्चों पे बात नहीं करो, गंदी जबान नहीं यूज़ करो, जिसका जो रिस्क है अल्लाह पाक उनको देगा। तो भाई तुम भी ज़रा ना ठंडे होके बैठ जाओ। ये जो इतनी आग लगी हुई है ना व्यूज़ की, डॉलर की, ये आपको ना ज़रा कम करो। ये जो पैर लटक रहे हैं ना, उसके लिए ना थोड़ा सी अल्लाह अल्लाह करो और अपने काम से काम रखो, अपने जाने की तैयारी करो और ये सारे लेक्चर है ना अपने पास रखो। जब तुम्हारे बच्चों के बच्चों के ऊपर बात हो रही थी ना, तो ये जबान पता नहीं कहाँ पे पिघल के गिर गई थी। तो ये सारी बातें ना आपके मुंह से ना जरा भी अच्छी नहीं लग रही है। इतना कोई ये बेशरम आदमी है, ये गोचू ने जो जो बकवास किया है ना उसके ऊपर ये उसको सपोर्ट कर रहा है कि देखो गोचू ने जवाब दे दिया है उन औरतों को, उनको उनकी असलियत दिखा दिया है और ऐसा जवाब दिया है कि वो पीछे हट गए हैं। मतलब तू सपोर्ट कर रहा है कि उसने जो जो बकवास की है किसी औरत के लिए वो बहुत अच्छा काम किया है। तो यहाँ से मेरे लिए, मेरे से Asgar के लिए एक ही मैसेज है कि इनको है ना थोड़ी सी लगाम डाल दो, वरना वो जो टोपों का रुख है ना वो आपकी तरफ, इन लोग, ये आपके जो अब्बू है ना वो टोपों का रुख है ना आप लोगों की तरफ है ना मोड़ने की पूरी पूरी कोशिश कर रहे, वो गंदी जबान को सपोर्ट कर रहे। वो जो देश में हुआ है और वही माइंड का बंदा बैठ के दूसरी औरतों के ऊपर वही बातें कर रहा है, उस चीज़ को ये सपोर्ट कर रहे हैं। और जो बोल रहे हो ना कि वो लोग सुधर गए, चुप हो गए, तो यहाँ पे है ना कोई किसी का खाता तो है ही नहीं जो चुप हो जाएगा। कोई बराबर से डंडा दिए थे उसको, समझ आई? और वीडियो है ना प्राइवेट करके भागा है वो। अब ऐसा ना हो कि वो डंडा आपकी तरफ आ जाए, तो थोड़ा सी ना अपने लिहाज करो उम्र का, और है ना ये चाटम चटाई है ना अपने जाके घर में रखो, पर्सनल में जाके उसको कॉल करके उसको चाटो, पिटारा को, गोंचू को, जिसको चाटना है चाटो। वीडियो में आके इस तरह की बातें करोगे ना तो आपको भी वही डंडा पड़ सकता है। फिर लिहाज नहीं होगा उम्र का, या ये नहीं देखा जाएगा कि आप किसके घर में बैठे हुए हो। समझ आई क्या?
बाकी Asgar भाई के लिए यही मैसेज है, थोड़ा सा इनको लगान डालो, भले ही पीछे से तुम लोग कितना इनको चाटना है, आ, मतलब कि पिटारा को उनको जितना मर्जी चाटना है, जो करना है करो, लेकिन वाईटी पे आके इस तरह से बयानात और ये सारा कुछ करोगे ना तो ये बिल्कुल भी बर्दाश्त के काबिल चीज़ें नहीं है। और इस चीज़ के वजह से फिर आप लोग भी रगड़े में आते हो। जाहिर सी बात है, आपके घर में बैठ के अ, बंदा इस तरह की बातें कर रहे हैं और फिर उनको टाइटल थंबनेल लगा के दिया जा रहा है, तो थोड़ा सी ना इस चीज़ के ऊपर तवज्जो दो। क्योंकि जब सलमा की सपोर्ट करनी थी, उसके बच्चों की करनी थी, Asgar की करनी थी, तो इसने तो दही में मुंह में दही जमा के बैठा हुआ था। अब आगे आए सपोर्ट करने के लिए पिटारा को, बेशरम कहीं का। मैं तो यही बोलूँगी, जो इसने बोला है ना, बहुत अच्छा जवाब दिया साजिद ने, तो ये है ना इज्जत के लायक नहीं है, इसके लिए मैं यही बोलूँगी। तो चले इंशाल्लाह रात को इसके ऊपर भी बात करेंगे लाइव में। और ये वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।